दो हजार निस के लोग सबा चुनाव से पहले मोधी सरकार एक संभिधान संसोधन की थी और ये था एक सो तीनवा और यहां पर एक सो तीनवे संभिधान संसोधन में क्या हुआ था कि जो आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग है जनरल कटेगरी में उनको दस परसेंट का को ले करके इस पूरे संभिधानिक संसोधन को ले करके सुप्रेम कोर्ट में इसे चैलेंज किया गया और अगर यहां पर सुप्रेम कोर्ट इसे रद कर देती तो इसे रद मान लिया जाता लेकिन यहां पर इसे सुनवाई करने के लिए पांच जजो की एक पीट बैठी जि तो इस पांच लोगों में से तीन लोगों ने ये माना है कि जो 10% का रचट दिया गया था वो बिल्कुल सही है हाला कि दो लोगों ने ये कहा है कि जो 10% का रचट दिया गया था वो बिल्कुल गलत है वो सम्विधान का उलंगन करता है अब अगर देखा जाए तो ये जो फैसला है तीन दो से पारित हुआ है मतलब तीन लोग इसके पच में है दो लोग इसके पच में नहीं है तो जहां पर अधिकता होगी वही को माना जाएगा यानि कि अब जो EWS कोटा है 10% वाला ये लागू रहेगा इसमें कोई भी बादा नहीं है क्योंकि सुप्रीम कोट में 5 जजों की पीट बैट करके ये फैसला दे चुकी है अब अगर इसे चैलेंज किया जाता है और सुप्रीम कोट इसे सुनने के लिए राजी होती है तो जाहिर से बात है कि अब 5 से अधिक जज बैठेंगे तभी इसकी सुनवाई हो पाएगी अब यहाँ पर आप जान लीजिए कि किसने किसने इसका बिरोध किया उनका नाम है योयो ललित मतलब जो हमारे CGI हैं CGI और Justice S. रबिंदर भट इन्होंने कहा कि अगर इस तरह सब को आरच्षट दिया जाने लगा तो एक तरह से ये एक भेद भाव दिखाता है और हमारा संभिधान इसकी अनुमती नहीं देता है हाला कि अब ये पूरी तरह क्लियर हो चुका है कि तीन लोगों ने इसे अलाव कर दिया है तो अब जो सिच्छा है नौकरी है वहाँ पे EWS का जो 10% वारा राच्षड है ये जारी रहेगा तो आपके हिसाब से फैसला सही है या फिर गलत कमेट करके बताएं और वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब करें